एक बार एक समुद्री तुफान के बाद लाखों मचलियां समुद्र के किनारे तडप तडप कर मर रही थी। इस भयानक की स्थिती को देखकर एक छे साल के बच्चे से रहा नहीं गया। और वो बच्चा एक-एक मचली को उठाकर समुद्र में फेकने लगा। यह देखकर बच्चे की मा बोली बेटा लाखों की संख्या में मचलियां हैं तु कितनों की जान बचाएगा चलो घर चलते हैं। यह सुनकर उस बच्चे ने अपनी स्पीड और बढ़ा दी। यह देखकर बच्चे की मा फिर बोली बेटा रहने दे कुछ फर्क नहीं पड़ता है। बच्चा जोर-जोर से रोने लगा और एक मचली को अपने हाथ में उठाकर समुद्र में फेकते वे अपनी मा से बोला मा इसे तो फर्क पड़ता है ना। फिर दूसरी मचली को हाथ में उठाता और समुद्र में फेकते वे फिर से बोलता मा इसे तो फर्क पड़ता है ना। यह सुनकर मा रुख गई और बच्चे को सीने से लगा लिया। फ्रेंड्स इस कहानी में एक बहुत बड़ी लेशन छुपी हुई है जो कि हम उस छे साल के बच्चे से सीख सकते हैं। जिंदगी में जब भी हमारे सामने कभी बड़ी प्रावलम आती है तो हम घुटने टेक देते हैं। उस समय हमारे अंदर एक बच्चा होता है जो कोशिस करने से कभी पीछे नहीं हटता। वो बच्चा हार मानने के लिए तयार नहीं होता है क्योंकि उसे नासब्द समझ में नहीं आता है। क्योंकि उस बच्चे के लिए कुछ भी नामुम्की नहीं है और वो कोशिस करने से पीछे नहीं हटता है। बस कोशिस करते रहता है, कोशिस करते रहता है, और कोशिस करते रहता है